Hello people, I hope you're all doing wonderful, wonderful, wonderful. दो बहुत जबरदस्त अनाउंसमेंट है आप सब बच्चों के लिए, सुनना बहुत अच्छे से। दो बहुत अहम अनाउंसमेंट है, but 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 these are not with respect to the coming examination. तो जो भी बच्चे आप में से ऐसे हैं जो दिसंबर 2022 के लिए तैयारी कर रहे हैं, अभी इस वीडियो को, अभी ही इस वीडियो को क्लोज कर दो और जी जान से यारों पढ़ाई पे लग जाओ। ठीक है बेटा जी। अब यारों बात करते हैं दो अनाउंसमेंट की। तो सबसे पहले यारों एक बहुत जबरदस्त चीज हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, that is SSM Bulletin. एक नया कंसेप्ट लेकर आ रहे हैं। देखो बेटा जी, होता कैसा है कि हम सब लोग हमेशा कोशिश करते हैं कि हम लोग अच्छे से सारे लॉस को पढ़ें, जितने केस लॉज हमारे पास हैं वो पढ़ें, लेकिन फिर भी, फिर भी, फिर भी अगर हम बात करते हैं एक्चुअली इंडस्ट्री के अंदर देर आर वेरियस थिंग्स जो कि हमारे सिलेबस में डायरेक्टली कवर नहीं होती है। ड्यूरिंग द रेगुलर लेक्चर्स हम कोशिश करते हैं कि जितनी चीजों को हम लोग प्रैक्टिकली समझ सकें उतनी चीजों को प्रैक्टिकली समझें, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि एक बार that syllabus is over, for example एक व्यक्ति ने एग्जीक्यूटिव पास कर लिया, फिर वो उन सब्जेक्ट से धीरे-धीरे दूर होता जाता है, right? And once a student has cleared professionals, फिर तो वो और दूर होता जाता है। तो उन सबको अपने सब्जेक्ट से अपडेटेड रखने के लिए एक नया कंसेप्ट लेकर आ रहे हैं, that is SSM Bulletin, and this will also play a major role in the examination as well. तो कोई व्यक्ति अगर एग्जीक्यूटिव के लिए प्रिपेयर कर रहा है, प्रोफेशनल के लिए प्रिपेयर कर रहा है, तो उनका भी यहां पे बहुत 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 अच्छे से कंसेप्ट्स के अंदर हेल्प रहेगा। तो करना क्या है बेटा जी, समझो अच्छे से। This is something which is going to be by the students for the students. करना क्या है बेटा जी, आप सबको, आप में से कोई भी व्यक्ति अगर कभी भी कोई भी अमेंडमेंट, कोई भी अपडेट आता है, कोई भी रिसेंट केस लॉ हो रहा है, कोई भी रिसेंट न्यूज हो रही है, कोई भी एक सेक्शन का एनालिसिस अगर हमको भेजना चाहता है, समथिंग which you feel कि यार ये स्टूडेंट्स को नोन नहीं है और ये स्टूडेंट तक पहुंचना चाहिए, कोई भी एक रिसेंट मर्जर हो रहा है, कोई भी टेक ओवर कोड की एप्लीकेबिलिटी हो रही है, कोई भी इनसाइडर ट्रेडिंग का केस हो रहा है, कोई भी ऐसी चीज जो हमारे सिलेबस से दूर दूर तक कहीं पे भी रिलेटेड है with respect to corporate law, दूर दूर तक भी रिलेटेड है और आपको लगता है कि ये बात सब तक पहुंचेगी, तो बेटा जी नॉलेज शेयर होगी और उसी तरह से नॉलेज बढ़ेगी सबकी, तो आप हमें हमारे ईमेल आईडी पे वो चीज भेज सकते हैं। आपको क्या-क्या भेजना है, सबसे पहले तो आपका कंटेंट भेजना है, that is an update, coming update, proposed update. जैसे भी आपने सुना होगा कि बायबैक रेगुलेशन के अंदर सेबी प्लान कर रहा है, प्लान कर रहा है कि बायबैक रेगुलेशन को थोड़ा चेंज किया जाए और अभी जो 10% 25% तक ही अलाउड है उसको और बढ़ाया जाए। तो अगर ऐसी भी कोई न्यूज आती है तो वो भी आप शेयर कर सकते हैं। कोई भी एग्जिस्टिंग सेक्शन का एनालिसिस है जो आपको लगता है इस सेक्शन को बहुत लोग मिसरीड करते होंगे, हो सकता है वो सिलेबस में ना हो, हो सकता है वो सिलेबस में हो, आपको लगता है कि लोग उसको मिसरीड करते होंगे, हम इस सेक्शन का करेक्ट एनालिसिस बताना चाहते हैं, आप वो बता सकते हो। कोई रिसेंट केस लॉ आया है, आपको लगता है केस लॉ काफी अहम है, उस केस लॉ के बारे में बता सकते हो। ऐसा कोई भी चीज अगर आप चाहें तो आप बता सकते हो। आपको क्या करना है, आपका जो भी कंटेंट है वो मेल पे भेजना है along with your name, your city and a photo of yours, right? तो होगा ये बेटा जी, it is something, it is not going to be like a magazine, but इसको हम लोग कंपाइल करेंगे, हम लोग जैसे जैसे एक अपडेट आएगा उसको पोस्ट करते रहेंगे, सो that आपकी जो नॉलेज जो आपने थोड़ी सी रिसर्च करके लेकर आए वो सब तक शेयर हो, और ऐसे ही जो बाकी बच्चे भी लेकर आ रहे हैं वो आप तक शेयर हो। तो इसी तरह से, इसी तरह से I think we are all going to, we are all going to gain something, right. इसमें एक चीज का ध्यान रखना है, आप पूरा आर्टिकल या मैसेज नहीं, आपको उसको ब्रीफ रखना है एकदम, आप उसको एकदम समरी रखना है, एकदम ब्रीफ रखना है, ताकि कोई भी व्यक्ति उसको चलते फिरते पढ़ पाए। I hope you're understanding. It should be very brief. It should be very brief so that कोई भी व्यक्ति चलते फिरते उसको पढ़ पाए। साथ में आपको मेल में रेफरेंस देना है कि आपने ये चीज कहां से पढ़ी है, उसका लिंक देना है, या फिर जहां से भी आपने उसको पढ़ा है उसका आप अगर वेब पेज या लिंक दे सकें सो that वो भी हम स्टूडेंट के साथ शेयर कर देंगे, ताकि सब लोग उसको समरी में तो देख लेंगे और कोई भी व्यक्ति अगर उसको और डेप्थ में पढ़ना चाहता है तो उसको और डेप्थ में भी पढ़ पाएगा। And that is SSM bulletin. And I hope this is really, really, really going to be very useful for you guys for your future. ठीक है बेटा जी, I hope clear हो गया। SSM bullet में क्या है, SSM Bulletin में क्या है, आप सब बच्चों ने, आप सब बच्चों ने जो भी आपके आसपास आपको नया दिखता है आप इस गिवन ईमेल आईडी पे भेज सकते हैं। ईमेल आईडी भी आपको दिख रहा होगा, राइट। इस ईमेल आईडी के ऊपर आप भेज सकते हैं। उसके बाद में उसको ऑर्गेनाइज करके अच्छे से पोस्ट किया जाएगा, उसमें आपका नाम, आपका फोटो और आपकी सिटी भी लिखी जाएगी, so that you will also have that sense of accomplishment कि मैंने रिसर्च किया था और मैंने भेजा and this has been published here, right. उसके बाद में ये पब्लिश सिंपल सोशल मीडिया पे ही होगा, जगह जगह पे। उसके बाद में बेटा जी ध्यान रखना है कि हमें साथ में रेफरेंस भी देना है कि आप कहां से पढ़ रहे हैं, एनालिसिस आपने कहां से किया है, सो that कभी भी कोई गलत इंफॉर्मेशन शेयर ना हो, so that we can just see it कि हाँ ये यहां से शेयर किया गया है। Okay, you have to do it in a very brief fashion, right, ताकि कोई भी स्टूडेंट उसको चलते फिरते पढ़ पाए। And that was our first announcement, SSM Bulletin. I hope you loved it. चलिए इसके बाद में आता है आज का दूसरा announcement, that is Hi SSM. Not Hi SSM, it is Hi SSM. What is this यार? तो कभी-कभी कुछ बच्चे ऐसे होते हैं बेटा जी जो कि हमसे कुछ बात करना चाहते हैं, आपके जो भी सब्जेक्ट ओरिएंटेड डाउट्स होते हैं वो तो क्लियर हो जाते हैं through forum on the website, लेकिन मान लीजिए अगर आप कोई भी व्यक्ति कुछ और भी बात करना चाहता है, just you want to say hi, just a person want to say कि sir I am doing great in my life, आप कुछ भी कहना चाहते हैं तो आप मुझसे कह सकते हैं through this means. Now what is hi SSM? I will try, जैसे कि एक वीडियो आया उसी प्रकार से मैं कुछ ना कुछ यूट्यूब पे वीडियो लाता रहूं, उसके नीचे आप बच्चे कमेंट कर सकते हैं, आप जो भी कहना चाहते हैं या फिर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं, आप कुछ भी कहना चाहते हैं, कुछ भी पूछना चाहते हैं। ये एक क्या है बेटा जी, नॉन अकेडमिक, एक एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी है, राइट। सो अगर आप कुछ भी चीज पूछना चाहते हैं या कुछ भी चीज कहना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कह सकते हैं, वो चीज पूछ सकते हैं। What I will try, जैसे ही नेक्स्ट मुझे समय परमिट करेगा मैं उन सब कमेंट्स के ऊपर आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। This is not with respect to subjects. क्यों? क्योंकि इसके अंदर कुछ डेडलाइन नहीं रहेगी। आज मान लीजिए आपने नीचे कमेंट कर दिया, मुझे पंद्रह दिन बाद समय मिला तो मैं पंद्रह दिन बाद उन कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा। आपको मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हैं आप वहां पे पूछ सकते हैं, कुछ भी पूछना चाहें सिंपली हाई करके आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। आपको कुछ कहना है सिंपल तो आप कह सकते हैं, I could reply that, right. ये हो गया। जो आपके सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेरीज होते हैं उनका जो मैकेनिज्म है उसी से सॉल्व होंगे, बिकॉज जो सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेरीज है उसमें ऐसा डिले नहीं चल पाएगा। तो आपके जो सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेरीज हैं वो आपको जो वेबसाइट पे एक फोरम दे रखा है उसी के थ्रू सॉल्व होगा, so that that can be handled promptly. और ये एक एकदम एक्स्ट्रा करिकुलर की तरफ से चलेगा, तो जब भी समय परमिट करेगा I would come here and just say hi, and that is why the name is Hi SSM. बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो हमारे बच्चे हैं जो सीएस बन चुके हैं, and they just want me to let me know, they just want me to know कि हाँ सर हम हैदराबाद में यहाँ पे काम करते हैं, हम दिल्ली में यहाँ पे काम करते हैं, and I would love to know that, I would really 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 love to know that. तो these are two nice things we are starting, both of them are extra curricular वैसे, SSM Bulletin and Hi SSM. तो इस वीडियो के नीचे बेटा जी आप लोग दो चीजें पोस्ट कर सकते हैं, आप कुछ कहना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं जो कि हाई एसएसएम के नेक्स्ट एपिसोड में आएगा वो, या फिर आप कुछ भी अपना फीडबैक देना चाहते हैं, कुछ भी कहना चाहते हैं यहाँ पे, तो भी आप कह सकते हैं। I hope you love the announcements and I am going to stay in touch. So that will be all for this. I am going to see you very soon in the first episode of Hi SSM. Bye bye.